आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Welcome. So the question is define the term co-dominance with one example. So guys यहाँ पर हमें co-dominance को डिफाइन करना और एक एग्जांपल देना है, ठीक है। सो गाइस co-dominance बेसिकली क्या रहता है, जब दो डोमिनेंट एलील्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपना इक्वल इफेक्ट शो करते हैं, ठीक है। तो एलील्स शोइंग इक्वल डोमिनेटिंग इफेक्ट, तो उसको हम क्या बोलते हैं, को डोमिनेंस, ठीक है। तो गाइस जो ब्लड ग्रुपिंग रहती है वो एग्जांपल है हमारा को डोमिनेंस का। कैसे? अब ब्लड ग्रुपिंग जो होती है गाइस वो तीन एलील से कंट्रोल होती है, तो ये है मल्टीपल एलीलिज्म का भी एग्जांपल, जहाँ पर आई ए जो है वो आई ओ पर डोमिनेंट है, आई बी जो है वो भी आई ओ पे डोमिनेंट है। तो अगर जैसे आई ए आई ओ के साथ आ गया तो उस केस में क्या होगा, जो ब्लड ग्रुप होगा वो होगा ए ब्लड ग्रुप, ठीक है। अगर बी आ गया आई ओ के साथ तो इस केस में होगा बी ब्लड ग्रुप, ठीक है। और ये अपनी होमोजाइगस कंडीशन में भी वैलिड रहेगा, ओके। अब ओ ब्लड ग्रुप के केस में इस एलील को अपनी रिसेसिव कंडीशन में आना पड़ेगा, क्योंकि ये कैसा है, रिसेसिव एलील है। लेकिन अगर ए और बी साथ में जब आते हैं तो क्या होता है, ये वाला एलील और ये वाला एलील जो है ये अपना इक्वल इफेक्ट दिखाते हैं, ठीक है। और इस केस में जो ब्लड ग्रुप होता है वो होता है ए बी ब्लड ग्रुप। तो ये किसका एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल है को डोमिनेंस का, मतलब ये दोनों एलील जो होते हैं ये अपना इक्वली डोमिनेटिंग इफेक्ट शो कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे जो ब्लड ग्रुप होता है वो होता है ए बी। सो हम समझ चुके हैं कि को डोमिनेंस क्या है, एग्जाम्पल है इसका ब्लड ग्रुपिंग। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।